है कि लॉ क्या है? जवाब है कि लॉ एक है। सवाल है कि हम सब यहाँ क्यों इकट्ठा हुए हैं? जवाब है क्योंकि हम Law of One यानी एक का ज्ञान सीखना और सिखाना चाहते हैं। सवाल है कि हम रा को क्यों ढूंढ रहे हैं? जवाब है क्योंकि रा उस अनंत रचयिता के प्रेम और रोशनी का और इस एक के ज्ञान का हम्बल मैसेंजर है। अब हम और रा मिलकर <clears throat> जो भी लोग इन सेशंस को चाहे किसी भी माध्यम से सुन रहे हों, उनके दिलों को, खुद को, उनके परिवारों को, उनके घरों को और जिनकी वो वेलविश करते हैं उनको इस एक के ज्ञान से शुद्ध करते हैं और उनके चारों ओर उस अनंत रचयिता के प्रेम और रोशनी से और इस एक के ज्ञान का घेरा बनाते हैं और किसी भी थॉट फॉर्म या एंटिटी को रिस्ट्रिक्ट करते हैं कि वो इस घेरे में ना आए, क्योंकि लॉ एक है।
जी। तो अम, पा पहली बात तो ये कि 89 चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन जरा ठीक से समझ में नहीं आया था। पहले हम लोग वो ले लें आगे बढ़ने से पहले।
हाँ ठीक है।
अ, 89.45 था। अ, डॉन कहता है I just make the statement that I perceive. वो हार्वेस्ट के बारे में बातचीत चल रही थी उसकी, और वो कहता है कि I perceive that a negative polarity harvest is possible with less negativity in the environment like Ra's environment than in the environment such as we at present and ask if that is correct.
हम्म।
वो कहता है कि हार्वेस्ट को लेकर आपके मतलब रा के एनवायरनमेंट में छोटी-छोटी गलतियों से मेरे ख्याल से ये हो चुका है। छोटी-छोटी बातों में हार्वेस्ट हो जाती होगी और हमारे यहाँ बहुत ज्यादा कुछ करना पड़ता है। तो रा कहता है, अ, पा प्लीज टेक that.
<clears throat> Ma'am पहले तो उसने सवाल ये बोला है कि आ, मतलब डॉन ने ये पूछा है कि जैसे हम इस धरती के ऊपर रह रहे हैं, यहाँ पर तो नेगेटिव साइड में हार्वेस्ट होना आसान है क्योंकि सोच लोगों की इस तरीके की है। कह रहे लेकिन जैसे रा है वो लोग जैसे वीनस से निकले और आगे चले, तो उस केस में वहाँ पे नेगेटिव वाली हार्वेस्ट के चांसेस कम थे। क्या मैं सही कह रहा हूँ? ये पूछा था उसने। तो रा ने उसको जवाब दिया था।
ओह, अच्छा, मैंने उल्टा समझा।
हम्म, तो रा ने उसको जवाब दिया था। रा ने कहा था देखो भाई, पहली बात तो ये जो हार्वेस्ट होती है ना, मतलब ये जो कटाई होती है, ये इसके जो रूल्स हैं वो तो सेट है कि हाँ भाई जो पैंतालीस, फोर्टी नाइन और फिफ्टी वन वाले हैं वो पॉजिटिव में चले जाएँगे, जो 95 और 5 वाले हैं वो नेगेटिव, नेगेटिव में चले जाएँगे, और जो इन दोनों के बीच में ही नहीं है, झूल रहे हैं।
आ, पापा पा पा आपकी आवाज वो कह रहे हैं कि बहुत कम आ रही है, मुझे तो सही सुनाई दे रही है, पर वो कह रहे हैं आपकी आवाज कम आ रही है।
<clears throat> हाँ। मैम आपके एंड से होगा ये, मेरे यहाँ से तो फुल है, मेरे यहाँ से फुल है।
नहीं, मेरे यहाँ से भी फुल है। आप लोग प्लीज अपनी वॉल्यूम चेक करो क्योंकि यहाँ पर पा की आवाज बिल्कुल नॉर्मल है।
और अगर मैं अम, ये श- करती हूँ, एक मिनट मैं बताती हूँ, अगर मैं शेयर सिस्टम ऑडियो करती हूँ तो पा की आवाज गूंजेगी। पा एक बार ट्राई करना जरा दोबारा।
हाँ, तो मैम आपको आवाज़ आ रही है मेरी?
जी।
हेलो।
जी आ रही है।
तो अब यूट्यूब पे आपके सही जा रही है आवाज़?
आ, अब चेक करो यूट्यूब पर। आप
अगर आप लोगों को ठीक आ रही है आवाज़ तो बताओ। हेलो, अगर आप लोगों को आ रही है आवाज़ तो बताओ।
हाँ, आप, अब, अब ठीक है।
एक सेकंड रुकना फिर। हाँ, तो मैम इस सवाल में क्या मैं इसको रिपीट करूँ? क्योंकि इसको रिपीट करना ज़रूरी है, बीच में डिस्टर्बेंस हुई है, बाद में इसको रिडैक्ट करेंगे जब हम लोग वो कर रहे होंगे।
जी। हाँ, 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 हाँ जी।
तो यहाँ पे डॉन ने सवाल पूछा था कि <clears throat> अच्छा मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आ रही है कि जैसे हमारा धरती का जिस तरीके का प्लेनेट है और यहाँ के लोग हैं, जिस तरीके की उनकी सोच है या उनके कर्म है, उसके हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे नेगेटिव वाली जो हार्वेस्ट है, यानी नेगेटिव वाली जो कटाई है, जिनका 95% नेगेटिव <clears throat> मतलब अपनी अपनी सेवा के लिए, और बस ज़्यादा से ज़्यादा अगर सेवा दे दी तो पाँच प्रतिशत लोगों को दे दी, और वो भी उस तरीके से कि वो उनके गुलाम बन जाए। तो वो कहता है कि ये हमारी धरती के ऊपर आई थिंक आसान है, लेकिन जिस तरीके के एनवायरनमेंट में रा रहे हैं, मतलब जैसे वीनस पे वो लोग रहे और फिर उसके आगे भी वो चलते गए, फिर उस केस में मुझे लगता है कि हार्वेस्ट नेगेटिव वाली होने के चांसेस आपकी साइड में कम है, हमारी साइड में ज़्यादा है। तो रा उसका जवाब देता है कि देखो दोस्त, पहली बात तो ये है कि हार्वेस्ट के जो रूल है ना वो तो सेट है, मतलब उसको उसके अंदर आप इधर से उधर नहीं कर सकते। उसके अंदर ये है कि अगर आपने अ, 49% अपने, अपने बारे में सोचा और 51% दूसरे के बारे में सोचा, तो बेसिकली वही जैसे बुद्धा ने बताया था मिडल पाथ है, उसी के बारे में बात हो रही है। तो कह रहे तो, तो आपकी हार्वेस्ट जो है वो पॉजिटिव साइड में हो जाएगी। लेकिन अगर आपका 95% अपनी अपनी सोच है और 5% केवल दूसरों को देना है, और वो भी इस तरीके से कि उनको गुलाम बना लो, तो नेगेटिव वाली होनी ही होनी है। उसमें कोई इन दोनों मतलब केसेस में कोई चेंज नहीं है। लेकिन अगर कोई ना उधर जा रहा है और ना इधर जा रहा है तो वो रिपीट कर जाएगा। कह रहे कि हालाँकि लेकिन हम तुम्हें ये बता दें, ये जो अपनी अपनी सेवा का जो रास्ता है ना, वो बहुत आसान है, मतलब वो काफी हद तक आसान है। उसको करना आसान इसलिए है क्योंकि अगर आप किसी को लालच दो और वो लालच में आ गया तो वो आराम से उस साइड में जा सकता है, लेकिन पॉजिटिव वाली साइड में जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। कह रहे कि और हम एक चीज और बता दें, अगर ये नेगेटिव वाली साइड में जाते हुए उसको ना रोका जाए किसी व्यक्ति को, ठीक है, अगर रेजिस्टेंस ना हो और उसे करने दिया जाए जो वो कर रहा है, तो कह रहे कि तब ये पॉसिबल है कि हाँ काफी हद तक हार्वेस्ट पूरी नेगेटिव हो जाए।
ये था इसका जवाब।
हम्म, ये इस बात से ना मुझे अब ध्यान में आया कि जो बोलते हैं ना स्वर्ग और नर्क, तो सर्विस टू सेल्फ वाले प्लेनेट पे जाना और दूसरे वहां पे पावरफुल लोगों की गुलामी करना नर्क ही तो है।
हाँ।
गलत क्या है?
मैम नर्क भी है और दूसरा दूसरा सबसे बड़ी प्रॉब्लम वहाँ की ये है अ, नेगेटिव डेंसिटी प्लैनेट की, कि वहाँ पे ना जैसे इसने रा ने आप पिछले सेशन में एक में बताया था कि अ, वहाँ पे जो टॉप लीडरशिप होगी ना, वो तो आपस में टेलीपैथी से कनेक्ट हो जाएगी, लेकिन जो नीचे वाले हैं ना, वो टेलीपैथी से कनेक्ट नहीं होंगे। तो उनको कभी भी पता नहीं चल पाएगा कि ऊपर वाले वर्ल्ड में चल क्या रहा है। तो उनको जो बोला जाएगा उनको करना ही पड़ेगा, उनके पास कोई आज़ादी नहीं है वहाँ पे।
ओ।
सबसे बड़ी चीज़ जो खो देंगे वो है उनकी फ्री विल.
हाँ।
अगर फ्री विल खो गई तो अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं कर सकते। उनको जब बोला जाएगा खाना मिलेगा तो उसी वक़्त खाना मिलेगा। अगर उनको बोला जाएगा इतना मिलेगा तो इतना ही मिलेगा।
हाय राम, ये तो नर्क से भी बदतर है।
उनके अपने हाथ में बहुत बुरा हाल होता है मैम नेगेटिव वाले प्लेनेट पे आपको क्या लग रहा है?
हाँ, इसका मतलब स्वर्ग और नर्क की बात जो बोली जाती है वो गलत नहीं बोल रहे हैं।
यहाँ पे
हम्म।
एग्ज़ैक्टली और मैम नेगेटिव वाली साइड में भी रा ने ये
मैं तो सोचा बस ऐवे ही बातें हैं।
नहीं, नहीं। अ, नेगेटिव साइड के लिए भी रा ने एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट बताई थी। उसने कहा था कि इन लोगों में भी मतलब जो नेगेटिव साइड में होते हैं ना, इनके बीच में भी कंपटीशन चल रहा होता है कि कौन तेज़ी से आगे निकलेगा, कौन तेज़ी से आगे निकलेगा।
हाँ।
वो इसीलिए क्योंकि हर कोई इनमें से भी ये चाहता है कि भाई मैं लीडरशिप पोजीशन पे रहूँ, क्योंकि अगर मेरी हार्वेस्ट अगर नीचे रह गई, मैं नहीं आया टॉप उन 1% के अंदर, तो ये सोच लेना कि क्या कहते हैं मुझे भी यही गुलामी करनी पड़ जाएगी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए इनके बीच में भी कंपटीशन रहता है
हम्म।
कि कौन ज़्यादा नेगेटिव होगा, कौन ज़्यादा नेगेटिव होगा।
हम्म। तो, अ, पा अब वो 90 चैप्टर का जो लास्ट क्वेश्चन था 90.10, वो मुझसे ठीक से नहीं समझ में आया था मुझे, तो आप वो दोबारा कर लेते हैं।
<clears throat> 90.10
तो डॉन पूछता है, within Ra's, Ra's knowledge of third density physical forms, what percentage would be similar enough to this planet's physical form that we would assume the entity to be human, even though they were a bit different?
हाँ, आप सवाल चाहते थे?
This would have to be very rough because of my definition being very rough. वो कहता है कि रा के हिसाब से जितना आपको पता है, तीसरी घनत्वता के जितने ग्रह हैं और उनमें जो लोग रहते हैं वो हमारे धरती के लोगों से कितने मिलते जुलते हैं, आ, ये आप मुझे बताएंगे, मतलब एक अंदाजा।
तो मैम रा इसका जवाब देता है, कहता है this percentage is still small, perhaps 13 to 15% due to the capabilities of various second density life forms to carry out each necessary function for third density work. Thusly, to be observed without, without ये बी लिखा है ना यहाँ पे, would be, oh sorry, thusly to be observed would be behavior indicating self-consciousness and purposeful interaction with sentient ambience about the entity, rather than those characteristics which familiarly, uh, which familiarly connote to your people the humanity of your third density form.
Would be.
वो कह रहा है कि देखो <clears throat> ये जो तुम कह रहे हो ना कि तुम्हारे जैसे दिखने वाले कितने होंगे, कह रहे देखो अभी भी ये जो नंबर है ना, जो परसेंटेज में अगर प्रतिशत में देखोगे तो ये कम है, करीब करीब 13% और 15% ऐसे हैं जो कि इस पूरे ब्रह्मांड में दिखने में तुम्हारे जैसे हैं। मतलब अलग-अलग प्लेनेट पे भी हो सकते हैं हमारे जैसे दिखने वाले लोग, तो हो सकता है तीसरी घनत्वता में हो वो। <clears throat> और बाकी उसने बता ही दिया था कि जो फिफ्थ डेंसिटी वाले हैं वो तो जैसा चाहे वैसा रूप धर लें, उनकी इच्छा है वो, क्योंकि वहाँ तक पहुँचते पहुँचते कैपेबिलिटीज आ जाती है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि 13 से 15% हैं जो पूरे ब्रह्मांड में, जो दिखने में ऑलमोस्ट तुम्हारे जैसे ही हैं, ठीक है। लेकिन उसके पीछे का जो रीजन है ना, पहले वो समझो। वो रीजन ये है कि जब दूसरी घनत्वता से तीसरी घनत्वता में आते हैं ना, तो वहाँ पे उस तरीके का, जिस तरीके की तुम्हारी सोच, जिस तरीके का तुम्हारा शरीर है, वो दूसरी, उस काफी हद तक डिपेंड करता है कि दूसरी घनत्वता में तुम कैसे थे। दूसरी घनत्वता में जैसे होगे वैसा वैसा शारीरिक रूप तुम्हारा होता चला जाएगा तीसरी घनत्वता तक पहुँचते पहुँचते। और <clears throat> इसका सबसे इंपॉर्टेंट जो रीजन जो उसने आगे बताया, वो कहता है वो इसलिए नहीं है कि कोई आपने जानबूझ के मांगा है इस तरीके का शरीर या ये है, कह रहे आपके आसपास की जितनी भी चीजें दूसरी घनत्वता में हो रही होती हैं, आप उसके हिसाब से अपने आप को ढालना शुरू करते हो, क्योंकि वो कॉन्शियसनेस में है ना, सेल्फ कॉन्शियसनेस मतलब अपने आप को दूसरी घनत्वता में भी जान रहे होते हैं, तीसरी घनत्वता में भी अपने आप को और दूसरों को जान रहे होते हैं। तो कह रहे हैं कि ये सारा का सारा जो आपको शर-, शारीरिक रूप दिया गया है या फिर कह लो आपने लिया है, वो इस वजह से लिया है क्योंकि पीछे से जो चलता आ रहा है ना, आपके आसपास किस तरीके के लोग हैं ना, उनसे मिलती जुलती चीज आपके लिए वो ज्यादा बेटर रहेगा, उस तरीके का शरीर ज्यादा बेटर रहेगा। और इसमें इस तरीके से होता है कि जैसे जैसे आप भी नोटिस करोगे, वैसे मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ कि हिंदुस्तान के लोग काफी हद तक आपस में देखने में एक जैसे ही हैं। अगर आप नोटिस करो अफ्रीका के लोग तो वहां पर ऑलमोस्ट दिखने में एक जैसे ही हैं। बाकी किसी और कंट्री में देखोगे, चाइना में और इधर उधर देखोगे तो वहां पर भी लोगों के अंदर काफी सिमिलैरिटी है। वो इसीलिए क्योंकि जब दूसरी घनत्वता से वो चलना शुरू हुए अपने आप को जानते हुए, तो उनका जो एम्बियंस यानी उनके आसपास का जो वो था ना माहौल, उसके हिसाब से उनके शरीर ढलते चले गए। इस पूरी बात में वो ये कह रहा है।
एक मिनट, एक मिनट।
आपका कहने का मतलब है कि एक इंसान जब चाहे दूसरी घनत्वता से इंसान बन के पैदा होता है, तो वो हर जन्म में सिर्फ चाइना में ही पैदा होता है, हर जन्म में सिर्फ जापान में ही होता है, हर जन्म में सिर्फ इंडिया में ही होता है।
हुँ।
इंसान तो ब्रह्मांड के अ, मतलब हे- धरती के किसी भी देश में पैदा हो सकता है ना, तो फिर उस जगह का रूप लेगा।
किसी भी देश में हो सकता है। हुँ।
तो ये मुझे थोड़ा सा समझ में नहीं आया एक बार, क्योंकि इंसान का जन्म एक एक मिनट मुझे सवाल पूरा करने दो।
हाँ, उसने नहीं, नहीं, देखो
इंसान का जन्म एक नहीं होता। ये नहीं है कि आज दूसरी घनत्वता से मैंने डिसाइड किया मुझे ह्यूमन बनना है तो मैं ह्यूमन बन गई। एक के सेकंड डेंसिटी से थर्ड में आप एक बार आते हो, लेकिन थर्ड डेंसिटी में आपके कई सारे हजारों जन्म होते हैं। और हर जन्म कौन से देश में है, कौन सी जगह पे है, इसका तो कोई अ, ठोर ठिकाना नहीं है, वो तो कहीं भी हो सकता है।
वो बिल्कुल हो सकता है। आपकी जो आप जो कह रहे हो ना वो रैंडम पॉसिबिलिटी, रैंडम प्रोबेबिलिटी है। लेकिन अगर आप पीछे से किसी एक तरीके के माहौल से आए हो ना, तो जनरली आगे बढ़ते-बढ़ते आपकी कॉन्शसनेस भी जो होती है ना, जो आपके अंदर की जो स्पिरिट है, वो उसी तरीके के अनुभव को बे बेटर
सॉरी आपकी ए, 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 एक मिनट, मेरे यहाँ नेटवर्क चला गया था तो मेरा टीम्स बंद हो गया था, आपकी कोई बात सुनाई नहीं दी, प्लीज दोबारा शुरू करो पा।
हाँ, मैम। अब आ रही है आपको आवाज़?
हाँ आ रही है, आ रही है।
अब देखो, इस केस में जो आप बोल रहे हो ना कि भई ब्रह्मांड तो बहुत बड़ा है, ये सारी चीज़ें भी बहुत है। लेकिन ये तो रैंडम अ, वो हो गई ना प्रोबेबिलिटी पॉसिबिलिटी। अगर आप देखा जाए तो ये तो रैंडम रूल लगा दिया आपने, कि हाँ भाई कहीं पर भी हो सकता है वो तो, इंडिया में हो, इधर हो, उधर हो या किसी और प्लेनेट पे हो, कहीं पर भी पैदा हो सकता है ना।
पर ऐसा होता ही है ना,
नहीं, ऐसा होता है।
ऐसा होता ही है ना।
ऐसा होता है ये हमको लगता है। ये हमको लगता है कि ऐसा ही होता है। ऐसा ये ज़रूरी नहीं है। आपकी आत्मा जिस तरीके से स्पिरिट जिस तरीके का अनुभव लेती हुई आ रही होती है ना पीछे, वो क्लोज़ली रिलेट कर पाती है उस अनुभव को, जो वो लेती हुई आई है पीछे से।
नहीं नहीं।
इस वजह से वो जिस तरीके के अनुभव लेती चली जाती है, जिस जगह पे झुकाव हो जाता है ना, उस तरीके के अनुभव वो ज़्यादा लेना शुरू करती है। अगर आप एक अनुभव से सडनली उठा के दूसरे अनुभव में डाल दोगे ना, तो कन्फ्यूज़ हो जाएगी वो एंटिटी। इस वजह से वो कह रहा है कि और हुँ।
पर एक एक अनुभव से, एक मिनट, मेरी कंफ्यूजन कहाँ है मैं आपको बताती हूँ। ये हम सबको पता है और ये हकीकत है कि जब हम लोग जन्म लेते हैं तो हम कभी किसी जन्म में किसी देश में थे, किसी जन्म में किसी देश में थे। मैं खुद इतने सारे देशों से और जगहों से उठ के आई हूँ, आप उठ के आए हो, ओके। हम सबने अपने बहुत सारे जन्म देखे हैं, मतलब जिन लोगों ने देखे हैं, और हर जन्म एक ही देश में या एक ही संस्कृति में नहीं था। दूसरी बात है कि जब आप कहते हो कि एक अनुभव से उठा के दूसरे अनुभव में डाल दोगे, अ, मैं अपनी बात करती हूँ numerology के हिसाब से आपका एक अनुभव जो होता है वो आपका एक जन्म में एक अनुभव होता है या बहुत सारे जन्मों में आपके अलग-अलग इस तरह के अनुभव होते हैं, लेकिन आपको अगले जन्म में दूसरे अनुभव में डाला जाता है जानबूझ के, ताकि आप सारी चीजें सीख लो। आपको धरती पे रह के प्रैक्टिकल होके मटेरियल लाइफ जीनी भी सीखनी है, आपको इंडिपेंडेंट होना और success हासिल करना, एम्बिशियस होना वो भी सीखना है, आपको सेंसिटिविटी और इमोशंस के हिसाब से चलना भी सीखना है, आपको संगीत या अपनी वाणी के द्वारा खुद को एक्सप्रेस करना भी सीखना है, आपको मेहनत करनी भी सीखनी है, आपको म- मस्ती करनी भी सीखनी है, आपको सब कुछ करते हुए अपनी फैमिली की जिम्मेदारी संभालनी भी सीखनी है। उसके अलावा जिम-, दूसरों की जिम्मेदारी जब आप संभालते हो, और मैं जब ये बातें बोल रही हूँ, मैं 1 से 9 तक की सारी बातें नंबर्स के हिसाब से बोल रही हूँ। वहां से पूरे परिवार की जिम्मेदारी संभालने के साथ अपनी आध्यात्मिक ग्रोथ के बारे में भी आपको सीखना है, आपको करना है, वो सारी चीजें करनी है। उसके अलावा जब आप अपने परिवार को संभालते हो, धरती पे रह के इसकी जो आपके कर्म है वो करते हो, मेहनत करते हो, परिवार को संभालते हो, सब करते हो, अपनी आध्यात्मिक ग्रोथ करते हो, इन दोनों चीजों में बैलेंस बनाना सीखना है। 8 नंबर जो है वो 1 और 1 0 है।
मैम, आपका सवाल क्या है?
एक मिनट, मैं बता रही, सवाल मेरा वही है कि आपने कहा कि आपको एक अनुभव से दूसरे अनुभव में नहीं डाला जाता, आप कंफ्यूज हो जाओगे, पर एक्चुअल में देखा जाए तो यही होता है।
सवाल क्या है मतलब?
आपके एस्ट्रोलॉजी उठा लो, numerology उठा लो, ऐसा होता है। दूसरी बात, मेरा सवाल यही है कि ये कह रहा है आपके सेकंड डेंसिटी फॉर्म्स के हिसाब से carry out each necessary function for three third density work, लेकिन सेकंड डेंसिटी से थर्ड डेंसिटी में आप एक ही बार आते हो, थर्ड डेंसिटी में आप हजारों जन्म लेते हो जिसमें हर बार आपका अनुभव अलग होता है। तो ये चीज मुझे समझ में नहीं आ रही है। अगर एक जन्म में आप छोटे हो, नाटे हो, मोटे हो, अगले जन्म में आप लंबे हो सकते हो, गोरे हो सकते हो, काले हो सकते हो। ये चीज मेरी समझ में नहीं आ रही है।
इसका इसका आप इसका आप शारीरिक रूप से रिलेट करने की कोशिश कर रहे हो। और दूसरी बात ये जैसे आपने कहा कि हम तो जानते हैं।
नहीं नहीं नहीं, मैं सिर्फ शारीरिक रूप।
एक मिनट मेरी बात तो सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ।
जी।
मैं क्या कह रहा हूँ, एक मिनट रुको तो।
हम्म।
देखो मैम, हर जो स्पिरिट होती है ना, वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन अपनी चूज करती है, रचयिता तक पहुंचना है, उसको ये पता होता है कि हाँ मुझे रचयिता तक जाना है, एंड में जाके उससे मर्ज करना है। रास्ता अपना डिसाइड करती है, उस रास्ते के हिसाब से अपने माध्यम लगाती जाती है और उसको सीखती चली जाती है। इतना तो अभी हम लोग जान चुके हैं।
अब इस पार्ट में जो वो कहने की कोशिश कर रहा है ना, वो कह रहा है कि सडनली मान लो आप एक पाथ पे चल रहे हो और उठा के एक रास्ते पे चल रहे हो, उठा के अचानक से दूसरे रास्ते पे रख दें आपको, तो आपको ना कंफ्यूज हो जाओगे, आप उस रचयिता तक पहुँचने में बहुत लंबा टाइम लग जाएगा आपको। तो जब आप हम लोग मर के जब जाते हैं, सो कॉल्ड मर के जब जाते हैं ना, तो वो सारी चीजें हम लोग खुद ही डिजाइन कर रहे होते हैं अपनी। वो क्या, जैसे आपने कहा कि दूसरी घनत्वता से तीसरी में तो आ जाते हैं, तीसरी के बाद बहुत सारे जन्म होते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन आपका जो एनवायरनमेंट होगा ना, यहाँ पे वो एम्बियंस की बात कर रहा है, आपको उस तरीके का एनवायरनमेंट ही चूज करोगे आप। अब ये कोई जरूरी थोड़ी ना है कि क्या कहते हैं आप यहाँ से अमेरिका में नहीं पैदा हो सकते या चाइना में नहीं पैदा हो सकते या कहीं और नहीं, आप हो सकते हो, लेकिन आपका जो माहौल आप डिसाइड करोगे ना, वो माहौल पीछे से जो चलता आ रहा है ना, उससे मिलता जुलता होगा। माहौल की बात हो रही है यहाँ पे
भाई मैं तो किसी जन्म में प्रिंसेस भी थी, मैं अ, गुफाओं में भी रही हूँ, मैं ईरान के रेगिस्तान में भी रही हूँ, और जो मैं पैदा हुई थी मैं तो बहुत गरीब घर में पैदा हुई थी।
कि मतलब मान लो अगर मैं
तो मेरा
मैम मैं आपको वही बताने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन आप ये देखो ना, आप अगर अपनी प्रीवियस लाइफ अगर दोबारा जाके अगर आप चेक करोगे ना, रिमोट व्यू करोगे, अपनी पूरी लाइफ दोबारा देखोगे, तो आपको पता चलेगा कि इनके बीच में कहीं ना कहीं एक पैटर्न है। उस पैटर्न को समझने की जरूरत होती है। ये माहौल इस तरीके का ही क्यों आता जा रहा है मेरे सामने, ताकि आपकी ग्रोथ उस डायरेक्शन में ही चलती चली जाए जिसमें आप एक्चुअली में आपने अपनी लाइफ डिजाइन की है। यहाँ पे माहौल की बात हो रही है, आप ये मत सोचो फिजिकल उसको लेके माहौल मत समझो, आप ये देखो कि उस माहौल के अंदर आपकी डायरेक्शन क्या चली है। पहले भी क्या वही डायरेक्शन थी, उसी डायरेक्शन में जा रहे थे आप, उस डायरेक्शन को चेक करना होता है। ये कह रहा है रा यहाँ पे।
आई एम कंफ्यूज बट ठीक है, प्लीज कंटिन्यू। अगर सब लोगों को समझ में आ गया और आप मतलब जो कह रहे हो तो ठीक है, कंटिन्यू।
देखो मेरे को तो समझ में आ गया है वो क्या कहना चाह रहा है, लेकिन चलो ठीक है, कोई बात नहीं।
दस हम्म। Thusly, to be observed would be behavior indicating self-consciousness and purposeful interaction with a sentient ambience about the entity, rather than those characteristics which familiarly connote to your peoples the humanity of your third density form. Uh, okay, so next question, Don कहता है, um, now my line of questioning थोड़ा confusing है. कन-, हाँ, I know, मैं भी confused हूँ, पर, uh, ठीक है, uh, I'm not still not clear on that answer, but let's go ahead. Uh, now my line of questioning, I'm trying to link to the creation of various logos and their original use of a system of archetypes in their creation. And I apologize for possibly a lack of efficiency in doing this, but I find this somewhat difficult.
Uh, मैं थोड़ा इसे दो हिस्सों में बोलूँगी। वो कहता है कि मेरे, मैं अब जो सवाल करने वाला हूँ, मैं लोगोस के अलग-अलग लोगोस के जो उन लोगों ने आर्किटाइप्स बनाए थे और आर्किटाइप्स का सिस्टम बनाया था, उसके बारे में पूछना चाहता हूँ और मैं शायद ठीक से ना पूछ पाऊँ क्योंकि मुझे मुश्किल हो रही है समझने में। Now for this particular logos in the beginning prior to its creation of first density, did the archetypical system which it had chosen for its creations include the forms that would evolve, and in particular third density human form, or was this related to the archetypical concept at all? कहता है हमारे लोगोज ने जब धरती का निर्माण किया पहली घनत्वता में, जब पहली घनत्वता बन, बनी, तैयार हो रही थी, हजारों लाखों साल जो उसके हो रहे थे, तो क्या तब हमारे लोगों ने आ, आ, ये फैसला किया था कि किस तरह का आर्किटिपिकल सिस्टम होगा, मतलब किस तरह के लोग होंगे और वो किस तरह से बनेंगे, इंसान ऐसे होंगे तीसरी घनत्वता में, या उन्होंने आर्किटिपिकल के बारे में सोचा भी था कि बस वो हो गया? किस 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 तरह की योनियाँ होंगी, मतलब अलग-अलग जीव जंतु जाति क्या-क्या होगा, क्या ये सब कुछ उन्होंने पहले से सोचा था? हाँ।
तो मैम रा ने इसका जवाब दिया है, the choice of form is prior to the formation of the archetypical mind. As the logos creates its plan for evolution, then the chosen form is invested. वो कह रहा है कि देखो ये जो चॉइस है ना, ये जो तुम कह रहे हो शारीरिक रूप मिलना, ये सारी चीजें जो है, कह रहे शारीरिक रूप के ऊपर पहले काम होता है, मतलब कि आप भाई आपको, अ, किस तरीके का शरीर चाहिए, क्योंकि आप पहली घनत्वता से दूसरी, दूसरी से तीसरी में एंटर करते हो आप, उसके हिसाब से आपका शारीरिक रूप बनेगा, उसके बाद डाला जाता है ये आर्केटिपिकल माइंड दिमाग में, जो सबकॉन्शियस माइंड आप बोलते हो ना, जिसके अंदर आज की डेट में काफी लोग बोलने लग गए हैं लाइट कोड्स है, ये है वो है, वो आर्केटाइप्स हैं, आर्केटाइप्स होते हैं सिंबॉलिक फॉर्म में, सिंबल्स होते हैं, वो किसी भी तरीके के हो सकते हैं। जो लोग आरवी सीख रहे हैं अभी उन लोगों को समझ में आ गया होगा कि आर्केटाइप्स होते क्या हैं, सिंबल की फॉर्म में होते हैं वो। तो कहते हैं ये तो उसके बाद डाला जाता है। कह रहे लोगोज जो है तुम्हारे, मतलब गैलेक्टिक सेंटर में जो लोगोज है सेंटर में, कहता है कि वो उसका जो इवोल्यूशन जिस तरीके से उसने किया है ना, कि मतलब इस तरीके से डिजाइन किया है कि पहले इनको शरीर देते चले जाओ। अब, अब जानवर का अगर आप बिहेवियर देखोगे आपको लगता है कि हाँ उसके अंदर इमोशंस है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे इमोशंस ऐसे हैं जो कि आपसे मिलते जुलते नहीं हैं, या उसके अंदर कम इमोशंस हैं आपसे, आपके अंदर ज्यादा इमोशंस होंगे उससे।
समझदारी आपके अंदर ज़्यादा होगी, उसके अंदर उतनी नहीं होगी। तो इसी तरीके से वो करते-करते आगे चलते हैं, इवोल्यूशन होता जाता है। उसके बाद जब तीसरी घनत्वता मिलती है ना, तब उसके अंदर आर्किटिपिकल माइंड डाला जाता है ताकि, क्योंकि यहाँ पे वेल लगी हुई है, वो जो भूलने का पर्दा है वो लगा हुआ है, कह रहे तब वो डाला जाता है ताकि उसको तोड़े, तोड़ के अपना पूरा का पूरा सीखे और फिर आगे निकल जाए, और ताकि उसको अपना बेटर आगे निकल सके। और इसमें कहीं पर भी आप लोग एक ये मत सोचना कि यहाँ पे बैठ के आपका कोई, अ, हायर बीइंग डिसाइड कर रहा है आपके लिए, नहीं, ये सारी चीजें आप ही डिसाइड कर रहे होते हो। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि कोई और कर देगा। लोगों ने डिजाइन कर दिया, दैट इज ओके।
आप
लोगों ने डिजाइन किया इस तरीके से, वो सही है, लेकिन उसके अंदर फ्री विल भी आप ही की है कि आप किस तरीके से चलना चाहोगे।
अ, आपको याद होगा पा, जब हम लोग हिमाचल गए थे तो वहाँ मैंने आपको अपने फर्स्ट डेंसिटी और सेकंड डेंसिटी के बारे में बताया था कि मैंने मेडिटेशन में मुझे ऐसा लगा, मुझे जो समझ में आया कि मैं फर्स्ट डेंसिटी में पानी थी और सेकंड डेंसिटी में I saw myself as a dolphin, a falcon and a tigress, and I associate with that. And tree का, uh, मैंने शायद ट्री का भी बताया था, मुझे याद नहीं आ रहा है, आई थिंक बैंयन ट्री था या ओक था, something like that. So, uh, first density से सेकंड डेंसिटी, सेकंड डेंसिटी के जो एनिमल्स, बर्ड्स या जो भी उसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब कि archetype of the mind, behaviour, pattern, वो मुझे अपने आप में महसूस होता है। It, that is what is, uh, Ra was trying to say in the last question. Am I right?
Ma'am you are right. और आपके इस जितनी भी चीजें आपने बोली, आपने इन सब के बीच में एक कॉमनैलिटी नोटिस की है आपने? क्या है?
क्या?
बहाव। पानी बहता है, हवा बहती है, ठीक है, डॉल्फिन बहती है, ठीक है, और ये जो आपने फैल्कन बोला, हवा में उड़ते हुए, हाँ, हवा में उड़ते हुए बह रहा है।
बहाव। हाँ। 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 फैल्कन उड़ता है। हाँ।
तो बहाव आपके बिहेवियर में आज भी है, अगर आप नोटिस करो, आप बह जाते हो बहुत जगहों पे, कभी नोटिस करना अपने बहाव को।
हाँ। <laughs> हाँ। हम्म।
तो ये है वो जो कह रहा है कि, कि ये पीछे से ये माहौल, जैसे मैं बता रहा हूँ ना, माहौल, माहौल के हिसाब से बहना, जैसा आपका माहौल हो ना उस तरीके से आपको वो होगा।
तो बेसिकली नेचर, नेचर स्वभाव की बात कर रहा है।
करेक्ट, स्वभाव, करेक्ट, करेक्ट, करेक्ट।
वो फैल्कन और टाइगर में कॉमन ये है, टाइग्रेस में के टाइगर टाइग्रेस के बहुत ज्यादा, आ, I wouldn't call it ambitious but strong है, इनर स्ट्रेंथ है। Okay, so now I understand that meaning. So I don't know अगर आप लोगों को समझ में आया, लेकिन क्योंकि मैंने अ, वहाँ मेडिटेशन में जब मैं पढ़ रही थी बुक, तो वहाँ पर मेडिटेशन में जब मैं गई तो मुझे अपने फर्स्ट और सेकंड डेंसिटी से कनेक्ट करने का मन किया, जानने का कि मैं क्या थी। और तब मैंने महसूस किया, I don't know how far I was right, but मैंने ये महसूस किया कि फर्स्ट डेंसिटी में I was fire and water. Maybe I was fire first, water then, whatever. And uh, second density में कुछ एनिमल्स, वाटर, फाल्कन, कुछ हैं बीइंग्स जिनके साथ मैं बहुत ज्यादा कनेक्ट करती हूँ, यहाँ तक कि कुछ फ्लावर्स हैं जिनके साथ मैं बहुत ज्यादा कनेक्ट करती हूँ। तो uh, जब ये सवाल के बारे में मैं सोच रही थी, हालाँकि हम लोग आगे बढ़ चुके थे, लेकिन वो मेरे दिमाग में प्ले कर रहा था कि मैं कंफ्यूज थी, तब मुझे वो याद आया कि वो जो मैंने कनेक्ट किया था वो नेचर उन सारी चीजों का आज भी कहीं ना कहीं मेरे अंदर है। I am definitely, मैं बहती जरूर हूँ पानी की तरह, मैं इमोशनल बहुत हूँ, मैं फायर मतलब मैं गुस्सा भी मेरा बहुत बहुत ही गंदा है, एक सेकंड में ऐसे हो जाता है और फिर वैसे भी ठंडा भी हो जाता है। आ, जला दूँ तो जला दूँ और शेर की तरह खा जाऊँ, लेकिन I can be very soft. So all those qualities inside me, I think सब में कहीं ना कहीं मिक्स्ड क्वालिटीज होती हैं, तो उसको अगर मैं अपने सेकंड डेंसिटी से रिलेट करूँ तो कहीं ना कहीं now I understand the question कि इन स्पाइट ऑफ इतने सारे जन्म, I can understand why that basic nature इंसान का एक जैसा रहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन डॉन पूछता है।
अच्छा चलो, आज के सेशन में एक बात तो अच्छी हो गई ना, आपको अपना पैटर्न तो पता चल गया।
मेरे तो बहुत सारे पैटर्न हैं numerology के हिसाब से। आ, ओके, numerology के हिसाब से और tarot.
चलो हम चलो हम डाइग्रेस हो रहे हैं, हम डाइग्रेस हो रहे हैं। चलो चलो क्वेश्चन पे आते हैं, चलो चलो।
Was there a reason for choosing the forms that have evolved upon this planet? And if so, what was it? Don कहता है कि आ, कोई वजह थी कि इस धरती के ऊपर इतने सारे हजारों जीव जंतु, अलग-अलग तरह के पेड़ पौधे, अ, योनियाँ हुई, अ, और एक से बस जैसे बढ़ती गई, जैसे कहा जाता है कि अमीबा से प्लाज्मा से अमीबा, अमीबा से मछली, मछली से लिजर्ड, क्रोकोडाइल, फिर वो ऐसे ऐसे करके बढ़ता गया, जो फर्स्ट डेंसिटी में धरती की शुरुआत हुई। क्या उसका एक तरीका प्लान किया हुआ था लोगों ने या वजह थी, अ, और अगर थी तो क्या थी?
वाह!
अगले इसका जो जवाब दिया है ना रा ने, इसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन छुपी हुई है। अभी आप देखना क्या बोल रहे हो। वो कह रहा है कि we are not entirely sure why our logos, our बोल रहा है वो, our logos and several neighbouring logoi of approximately the space same space time of flowering chose the bipedal erect form of the second density apes to invest. यहाँ पे उसने सबसे पहली बात, मैं इसको ना जवाब को हल्का सा तोड़ तोड़ के दूँगा, लेकिन आप इसको समझने की कोशिश करना। रा यहाँ पे कह रहा है कि हमको भी पूरी तरीके से नहीं है अंदाजा कि ये जो हमारा लोगोज है, हमारा यानी आपका, मतलब इस धरती के लोगों का और रा का लोगोज सेम है। मतलब इसका मतलब रा जो है वो इसी हमारी गैलेक्सी का है, बाहर नहीं है। वैसे भी वो उसने बता ही दिया था हम तो तुम्हारे सूरज के अंदर हैं। तो उसने बता दिया था कि क्या कहते हैं, बता रहे हैं यहाँ पे जानबूझ के कि भाई हमें ये नहीं पता जान मतलब कि क्यों जो हमारा लोगोज है और हमारे आसपास की और भी जो गैलेक्सीज है, ठीक है, और भी जो आकाशगंगाएँ हैं, उनके लोगोज में भी ऐसा क्यों है कि अ, मतलब जो दूसरी घनत्वता से तीसरी घनत्वता में आते हैं ना, तो ये दो पैरों वाली ये बंदर की प्रजाति से ही क्यों आ रहे हैं? मतलब क्योंकि उसने देखा कि यहाँ से हम भी इस तरीके से मूव किए हैं, जैसे हम लोग मतलब हम धरती के लोग, जैसे साइंस भी बताती है कि हाँ भाई हम पहले एप्स थे, मतलब बंदर प्रजाति थे, फिर उसके बाद फिर हम इंसान की प्रजाति में आए। वो कह रहा है कि रा भी उसी तरीके से निकले हैं, वो भी पहले एप्स ही थे, उसके बाद फिर वो इंसान की प्रजाति या जो भी प्रजाति में वो गए। और इसी तरीके से वो कह रहा है हमारे आसपास की जो आकाशगंगा है उनमें भी सेम ही प्रोसेस चल रहा है, अलग नहीं है कुछ भी। सेकंड डेंसिटी में सारे के सारे ही दो पैरों वाले थे, शक्लें अलग हो सकती हैं, हाथ पतले हो सकते हैं, शरीर थोड़ा सा अलग हो सकता है, लेकिन दो पैर वाले सारे ही हैं हमारी आसपास की आकाशगंगाओं में भी। यहाँ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दी है रा ने। फिर वो आगे कहता है it has been our supposition which we share with you as long as you are aware of this is mere opinion that our logos was interested in, shall we say, further intensifying the veiling process by offering to the third density from the near complete probability for the development of speech taking, uh, speech, हाँ, speech taking complete precedence, uh, precedence over concept communication और टेलीपैथी। कहता है कि देखो <clears throat> ये भी हमारे, हमने सपोज किया है, मतलब ये हमारा अनुमान है, और अब जो हम तुम्हें कहने वाले हैं ना, जैसे कि तुम जानते हो, हम तुम्हें अपनी ओपिनियन बता सकते हैं इसके बारे में, हम ये नहीं कह सकते कि ऐसा ही है। कह रहे कि हमें ऐसा लगता है कि ये जो हमारा लोगोज है, मतलब तुम्हारा और हमारा जो एक, एक ही लोगोज है हमारा, जो सेंटर में बैठा है इस गैलेक्टिक उसमें, कह रहा है कि उसने कुछ इस तरीके से डिजाइन किया कि ये जो वेलिंग का हमारा प्रोसेस, ये जो पर्दे वाला जो लगा हुआ है ना, हमारी क्या कहते हैं पिछले जन्म से इस जन्म के बीच का ये जो पर्दा है लगा हुआ है, तो कह रहा है कि वो ये चाहता था कि तीसरी घनत्वता में ना इस ये ना थोड़ा सा और घना हो जाए, मतलब घना हो जाए ताकि जो अनुभव हो थोड़े और इंटेंस होते चले जाए, मतलब ज्यादा अनुभव डेवलप हो, कम नहीं ज्यादा हो अनुभव। क्योंकि जब तक आप, अगर आपको पिछली, जैसे उसने बताया पिछली लाइफ अगर आपको पता होती तो आपकी जिंदगी घसट घसट के चल रही होती, क्योंकि आपको पता है कि हाँ यार वहां से यहाँ आया, यहाँ से यहाँ आया, यहाँ से यहाँ आया, ऐसे ही होता रहता आपकी जिंदगी में। कह रहे कि उसने वहां पे जब वेल लगा दी, पर्दा लगा दिया, तो अब हर व्यक्ति के ऊपर हो गया कि भाई मैं इसको तोड़ के आगे निकलूंगा, ठीक है। उसकी वजह से अब वो अलग-अलग तरीके अपनाएगा, जब तरीके अपनाएगा तो नए-नए अनुभव जनरेट होंगे। ये चीज पहली की उसने। दूसरी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट इसने की वो ये की कि उसने स्पीच जो या, यानी हम जो भाषा का इस्तेमाल करते हैं ना, उसको ज्यादा महत्वता दे दी rather than communication of telepathy. मतलब वो कह रहा है कि उसने पहले टेलीपैथी हुआ करती थी, जैसे उसने बताया था ना जब ये पर्दा नहीं था तो उसके पहले सारे टेलीपैथी के द्वारा बात किया करते थे। और जानवर, जानवरों को देखोगे तो आज भी वो काफी हद तक टेलीपैथी में ही बात करते हैं, वो सारे के सारे, उन्हें पता चल जाता है कि एक दूसरे के मतलब दिमाग में क्या चल रहा है। तो कह रहा है कि वो ये चाहता था कि ये जो तीसरी घनत्वता में पहुंचते पहुंचते हैं ना, ये जो भाषा है इसका इस्तेमाल शुरू हो जाए रादर देन टेलीपैथी। तो ये पर्दा लगते ही वो टेलीपैथी की भी कैपेबिलिटी थोड़ी सी वीक हो गई। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप इसको वो नहीं कर सकते आज की डेट में, इसको एक, मतलब इंटेंस नहीं कर सकते, कर सकते हो आप, सीखी जा सकती है ये भी। जो लोग रिमोट व्यूइंग करते हैं उनकी धीरे-धीरे टेलीपैथी भी एक्टिवेट हो जाती है। तो उसके आगे फिर वो बोलता है, we also have the supposition that the so called opposable thumb, आ, ये बात ना, was looked upon as an excellent means of intensifying the veiling, uh, veiling process, so that rather than rediscovering the powers of the mind, the third density entity would by the form of its physical manifestation be drawn to the making, holding and using, using of physical tools. कहता है कि एक चीज और है जो हमने, हमारा अनुमान है कि यहाँ पर भी वो अनुमान ही लगा के चल रहा है, रा को क्लियर नहीं है ये चीज, क्योंकि अभी वो बने नहीं है, क्या कहते हैं, लोगोज। इनकी भी इच्छा यही है कि हम लोगोज बने, हम भी अपनी अपनी गैलेक्सीज बनाना शुरू करें। तो वो ये कह रहा है कि यहाँ पे हमारा अनुमान है कि एक चीज और की इसने कि हमें अंगूठे दे दिए। इसका मतलब रा के पास भी अंगूठे हैं, हमारे पास जैसे हैं, ये जो थंब है हमारा, ये हालांकि यहाँ पे इसने लिखा है ना ओपोजेबल, ये अपोजेबल नहीं है वर्ड, यहाँ पर है वर्ड अपोस्टल या अपोस्टेबल थंब, ऐसे करके कुछ है ओरिजिनल बुक के अंदर। यहाँ पे ये, अ, ये एरर है।
अ, तो वो कहता है कि एक तो अंगूठे दे दिया हमें, वो इसीलिए किया ताकि ये जो वेलिंग का जो प्रोसेस लगा हुआ है, मतलब ये जो भूलने का जो पर्दा लगा ना, ये और इंटेंस हो जाए। इंस्टेड ये कि भाई लोग अपने दिमाग की शक्तियों का इस्तेमाल करना शुरू कर दें। तीसरी घनत्वता में उसने इस चीज के ऊपर फोकस किया कि इस तीसरी घनत्वता में ना ज्यादा से ज्यादा ये अपने हाथों का इस्तेमाल करके चीजों को बनाएं, यानी बना सकें, यानी मेकिंग, होल्डिंग, चीजों को पकड़ सकें, चीजों को बना सकें और फिजिकल टूल्स मतलब अपने लिए नई-नई चीजों का निर्माण कर सकें। इसीलिए उसने थंब भी दिया। उसने इस चीज के ऊपर फोकस नहीं किया कि हाँ, उसने इस चीज के ऊपर फोकस नहीं
ये उसने बोला कि ये थंब तीसरी घनत्वता में दिया गया, रा के पास नहीं है।
हाँ, तीसरी मैम तीसरी तीसरी घनत्वता में तो रा के पास भी होगा ना।
रा तो हाँ, आपने बोला ना।
अगर वो ये बोल रहा है ना दिस इज, ये भी हमारी सपोजिशन है, तो तीसरी घनत्वता में जब रा थे उनके पास भी अंगूठे थे।
अच्छा।
नहीं सॉरी, नहीं थे इनके पास। एक पार्ट में आके आगे बोलेंगे हमारे पास नहीं थे अंगूठे, तुम्हारे पास अंगूठे हैं।
नहीं, पा रा जो है वो जब हमारी दूसरी घनत्वता शुरू हो रही थी तो उसकी तीसरी खत्म हो रही थी।
हाँ।
तो उसके पास मुझे तो नहीं लगता।
हाँ।
हाँ हाँ हाँ, खैर।
नहीं नहीं, एक एक सेश, एक SESSION में ना आगे रा क्लियर कर देगा कि हमारे यहाँ पे ये जो तुम कहते हो ना ये लड़ाई मार धाड़ और ये सारी चीजें, कह रहे वो इसलिए नहीं होती थी क्योंकि हमारे पास अंगूठे ही नहीं थे। जब हमारे पास अंगूठे ही नहीं थे तो हमें वो सारी चीजें बनानी नहीं आती थी, ये फिजिकल टूल। तो अगर हम एक दूसरे को ज्यादा से ज्यादा थप्पड़ ही मार सकते थे, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं कर सकते थे हम लोग।
अच्छा। <laughs> तो इसका मतलब अ, अ, बहुत अ, मतलब कई बार हम लोग जैसे सोचते हैं, जैसे जो हमारे पुराणों में व- व- राम और कृष्ण और ये वो महाभारत और रावण वगैरह, तो उन लोगों ने वो जो धनुष बाण बनाए वो तो अंगूठे के बिना इस्तेमाल ही नहीं हो सकता।
ये था इनका।
इसका मतलब कि वो तीसरी घनत्वता में वो लोग आए होंगे ना, अगर उनके पास अंगूठे थे और ये।
हाँ। तीसरी घनत्वता के ही तो थे।
हाँ, लेकिन बहुत सारे इनमें से ब्लू कलर के थे, तो ये भी सोचा जाता है, अज्यूम किया जाता है, हो सकता है कि वो लोग अ, दूसरे प्लेनेट से आए हों यहाँ पर प्यार सिखाने या जो भी।
हम्म।
खैर, okay, so the next question, next question Don पूछता है, I will guess that the system of archetypes then was devised to further extend these particular principles, is this correct?
हाँ, पॉसिबल है।
वो कहता है तो इसका मतलब मैं ये समझूं कि ये जो आर्किटाइप्स का जो सिस्टम बनाया गया, मतलब ये लोग जो हैं श्रेणी के वो इस तरह के होंगे, ये लोग इस तरह के होंगे, ये इस तरह के होंगे, ये चाहे वो बिहेवियर और नेचर की बात कर रहा है, अ, शरीर की नहीं कर रहा, तो उन वो इसलिए बनाया गया ताकि ये जो पर्टिकुलर प्रिंसिपल्स हैं इनको फैलाया जा सके, इनको और गहराई से जाना जा सके। Is that what he is trying to say बा पा फर्दर एक्सटेंड these particular principle?
हाँ, यहाँ पे वो ये, यहाँ पे अगर वो पर्टिकुलर प्रिंसिपल्स बोल रहा है ना, तो इसका कहने का मतलब है इस तरीके के अनुभव ज्यादा हो सके।
अच्छा,
ये कह रहा है वो।
ओके, ठीक है।
तो फिर रा उसका जवाब देता है कि अ, मैम पहले तो वो सवाल मेरे ख्याल में कहीं लोग कंफ्यूज ना हो जाए, मैं सवाल दोबारा रिपीट कर देता हूँ ये। वो कह रहा है कि ये डॉन ने ये बोला कि तो मैं अपना गेस लगा रहा हूँ, मैं अपना अनुमान लगा रहा हूँ कि ये जो हमारा लोगोज है इसने आर्केटाइप यानी ये जो सिंबॉलिक तरीके से जो चीजें बनानी शुरू की, कह रहे कि ये बनाते मतलब या कह लो कि हमको मतलब ये पूरा डिजाइन जो उसने बनाया, कह रहे वो इस तरीके से बनाया होगा कि इस तरीके के अनुभव यानी जैसे हाथ से चीजें उठाना और एक दूसरे से बात करना, टेलीपैथी का कम इस्तेमाल, लेकिन मतलब दिमाग की शक्तियों का कम इस्तेमाल, लेकिन शारीरिक और इन सारी चीजों का इस्तेमाल ज्यादा करना।
ऑलराइट।
शायद क्या, क्या मेरा अनुमान सही है? तो रा उसे जवाब देता है, the phrasing is faulty, however it is correct that the images of the archetypical mind are the children of the third density physical manifestation of form of the logos which has created the particular evolutionary opportunity. वो कह रहा है कि जो जिस तरीके से तुमने सवाल रखा है ना, कह रहा है ये इसमें थोड़ा सा एरर है तुम्हारे, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा ढंग से रख सकते थे तुम ये सवाल। कह रहा लेकिन हालाँकि हम तुम्हें ये बता दें, ये जो दिमाग के अंदर जो इमेजेस हैं सबकी, ठीक है ना, या जो ये इमेज को यू बाय द वे आप लोगों को बता दूँ, ये जो क्रिएशन होती है ना, ये सारी की सारी, चाहे एक प्लेनेट बनाना हो, सूरज बनाना हो, कुछ भी बनाना हो, इसको बनाने के लिए ना आर्केटिपिकल, अ, सिंबल्स का यूज किया जाता है। मतलब ये जो लोगोज है वो सिंबल्स का इस्तेमाल करके इनको बनाता है। तभी आप लोगों ने देखा होगा मरकबा और ये सारी चीजें, इनको बड़ा सेक्रेट माना जाता है, क्योंकि इन, इनका इस्तेमाल करके ही इन्होंने ये सारी फिजिकल मैनिफेस्टेशन की है अपने दिमाग का और अपनी इंटेलिजेंस के द्वारा। तो वो कह रहा है कि ये जो है ना, उसने क्या किया है लोगोज ने, उसने अपने आप को बच्चों की फॉर्म देके, अपने आर्केटिपिकल माइंड का इस्तेमाल करके, इन इमेजेस का इस्तेमाल करके अपने आप का ही इमेजेस तुम लोगों के अंदर डाल के रखी हुई है उसने भी, तुम्हारे दिमाग के अंदर, और ताकि वो ये देख सके कि हाँ भाई ये जो इवोल्यूशन हो रहा है ये किस तरीके से हो रहा है और क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज की जरूरत है, यानी क्या-क्या और अनुभवों की या क्या-क्या और चीजों की जरूरत है जिसकी वजह से अनुभव बढ़ सके उसके, उसके खुद के लिए भी। क्योंकि देखो ऐसा नहीं है कि <clears throat> लोगोज ने ये चीज बना के रख दी, लोगोज को भी आपके द्वारा ही अनुभव लेना है। लोगोज आपसे अन-, देखो सूरज आपसे अनुभव ले रहा है सारे प्लेनेट के जितने के, सूरज अपना अनुभव सारा का सारा लोगोज को भेज रहा है, लोगोज सारा का सारा अनुभव रचयिता को भेज रहा है। ये इस तरीके से चलता है। और प्लस सारे के सारी जो गै-, वो है क्या कहते हैं गैलेक्सीज हैं, वो आपस में इंटरकनेक्टेड है, उधर ब्लैक होल से भी और व्हाइट होल से भी, तो वहाँ पर भी अनुभव चल ही रहा है। तो ये सारे अनुभव आपस में इंटरमिंगल कर रहे होते हैं, ये बना ही इस तरीके से है पूरा का पूरा। तो वो कह रहा है उसने अपने आप को बच्चों की तरह तुम्हारे अंदर भी डाल रखा है, वो भी तुमसे ही अनुभव ले रहा है और जिस जिस चीज की जरूरत पड़ती रहती है उसके अकॉर्डिंगली चीजें करता चला जाता है। ये हो रहा है यहाँ पे।
मेरे ख्याल से वो यहाँ पर ये कह रहा है कि ये जो तुम लोगों ने फोटोज बनाई हैं कार्ड्स के ऊपर या जैसे भी है, ये जो इमेजेस बनाई हुई हैं आर्किटिपिकल माइंड की, ये असल में जो तीसरी घनत्वता में फिजिकल मैनिफेस्टेशन है, ये उनका, अ, एक तरह से, अ, रिप्रेजेंटेशन है, लेकिन उनका बहुत ही छोटा रिप्रेजेंटेशन है, बहुत ही बेसिक रिप्रेजेंटेशन है।
नेक्स्ट सवाल मैम।
Children of the third density physical manifestation of form, मतलब कि जो असल में होता है, एक बच्चा जो होता है वो जब बड़ा होता है तो बदलते बदलते ऐसे होता है, लेकिन बेसिक जो उसका फॉर्म होता है बचपन का वो असल होता है। तो this is what I think he was saying. So, uh, Don कहता है नाउ एज,
हाँ, पॉसिबल है ये भी। ये, ये एनालॉजी भी अच्छी है वैसे जो आपने बोली ना।
बट यही बोला है उसने, I, if you read, I mean this is what I think he said. तो, uh, now as I understand,
हाँ, हो सकता है मेरी understanding.
ji, now as I understand it, the archetypes are the biases of a very fundamental nature. Under free will, generate the experiences of each entity. Is this correct? तो कहता है, अ, डॉन पूछता है कि मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये जो आर्किटाइप होते हैं, अ, अ, are the biases of a very fundamental nature, ये बहुत ही मूल रूप के, अ, अलग-अलग, अ, तरीके होते हैं जो अपनी फ्री विल के हिसाब से अपने अनुभव एक, अ, एक एक हर इंसान अपने अनुभव तय करता है। मुझे तो यही समझ में आया सवाल में। क्या ये सही है पा?
अ, मैम यहाँ पे वो आर्किटाइप्स बोल रहा है, वो कह रहा है कि इसका मतलब ये जो बायसेस है, मतलब हाँ, एक बार दोबारा आप सवाल जरा रिपीट करना, आप क्या कहना चाह रहे थे सवाल में?
तो वही तो कहा मैंने, ये कहा कि वो कह रहा है कि जहाँ तक मुझे समझ में आया, ये जो आर्किटाइप्स हैं, इनका जो मूल रूप से जो इनका स्वभाव है, वो जो अलग, उनमें जो अलगाव है उस स्वभाव में, एक इंसान इस तरह का है, एक इस तरह का है, एक इस तरह का है, जो अलग-अलग स्वभाव है, वो अपने फ्री विल के हिसाब से इन लोगों ने अपने अनुभव तय किए हुए हैं। This is what I understood.
बिल्कुल, तो इसका जवाब भी ra ने बहुत बढ़िया दिया है और एक बार को डांट भी लगी है डॉन की यहाँ पे। तो यहाँ पे उसने कहा है the archetypical mind is part of that mind which informs all experience. Please recall the definition of the archetypical mind as the repository of those refinements to the cosmic or all mind made by this particular logos and peculiar only to this logos.
वो कह रहा है कि पहली बात तो ये बता दें हमें, ये हम तुम्हें ये तुम्हें आर्केटिपिकल माइंड ये जो तुम बार-बार बोल रहे हो ना, कह रहा है ये तो सारे जितने भी अनुभव होता है ना उनको इन्फॉर्म करता है तुम्हारे जितने भी अनु, अनुभव चल रहे हैं ना तुम्हारे, तुमको लग रहा है कि ये सारी, पहली बात तो ये कि सारी की सारी चीजें तुम्हें रियल लग रही हैं, ये रियल नहीं है, अनुभव चल रहे हैं, पहली बात तो ये। तो वो कह रहा है कि ये तो तुम्हें इन्फॉर्म करता है कि हाँ हाँ ये ये अनुभव है, ये ये अनुभव है, क्योंकि सबकॉन्शियसली तुम्हारे दिमाग के पीछे चल रहा होता है ये सारा कुछ, और वहां पे सारी चीजें स्टिल हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को कल भी बताया था, वहां पे सारी चीजें स्टिल हैं। अगर आपने अपनी क्या कहते हैं ये वाली पर्दा भेद दिया और उसके अंदर चले गए तो आपको वहां पे सारी पूरा ब्रह्मांड जो है ना स्टिल दिखेगा आपको, बिल्कुल एकदम ठहरा हुआ। लेकिन जहां पे आपका फोकस चला गया वहीं पे आपको मूवमेंट भी नजर आनी शुरू हो जाएगी। ये बड़ा अजीब सा है पूरा का पूरा। तो वो कह रहा है कि हम तुम्हें दोबारा कहेंगे एक बार आर्केटिपिकल माइंड की जो तुमने डेफिनेशन जो है ना उसको दोबारा सोचो क्या है वो। कह रहे हैं कि आर्केटिपिकल माइंड में तो जो भी चीजें हैं ना जो रिफाइन होके, मतलब एक एक अनुभव पूरे ब्रह्मांड का, मतलब इस पर्टिकुलर लोगों का, हमारी आकाशगंगा का, इसमें जो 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 अनुभव जिस जिसके चल रहे हैं ना, सबके सब अनुभव तुम्हारे दिमाग के अंदर भी हैं। यानी यहाँ पे इस पर्टिकुलर आकाशगंगा में चाहे कोई किसी भी प्लेनेट पे हो या सूरज के अंदर हो, कुछ भी हो, सबके दिमाग एक ही हैं, कनेक्टेड है आपस में सबके दिमाग। तो आ, हम लोगों को ये नहीं सोचना चाहिए कि भैया मैं जो हूँ मैं कुछ स्पेशल हूँ, स्पेशल नहीं हूँ मैं, मैं हम सबके दिमाग एक ही हैं जितने भी हैं, अनुभव सबके अलग-अलग हो रहे हैं और वो सारे अनुभव जाके इकट्ठे हो रहे हैं आर्केटिपिकल माइंड में सबके अपने-अपने। जब वो वहां पे इकट्ठे होते हैं ना, आपस में उनका इंटरचेंज चल रहा होता है। और यहाँ पर वो बोल रहा है कि केवल इसी आकाशगंगा के जितने हैं ना तुम्हारे वो अनुभव, वो सारे के सारे तुम्हारे आर्केटिपिकल माइंड में हैं और वो केवल इसी लोगोज को मिल रहे हैं। और ये ही लोगोज जो है तुम्हारा सेंटर गैलेक्टिक मतलब आकाशगंगा के बीच में, वो ही रचयिता को दे रहा है ये सारी इंफॉर्मेशन। वहीं से इंफॉर्मेशन इस तरीके से ट्रैवल करती है। फिर वो आगे ये कहता है, Thus it may be seen as one of the root of mind, but not the deepest, but certainly the most informative in some ways. The other root of mind to be recalled is that racial or planetary mind, which also informs the conceptualization of each entity to some degree. कह रहे कि देखो, इसको तुम एक तरीके से अपना रूट ऑफ द माइंड बोल सकते हो, लेकिन ये भी बहुत डीप वाला रूट ऑफ द माइंड नहीं है, मतलब तुम्हारे दिमाग की जड़ ये भी नहीं है उतनी गहरी आर्केटिपिकल माइंड, लेकिन इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन है इस वाले माइंड के अंदर। तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में केवल यही नहीं है कि आर्केटिपिकल माइंड हो, यहाँ पे वो बताने की कोशिश कर रहा है। वो कह रहा है कि एक और है तुम्हारे रूट ऑफ द माइंड, मतलब इसी आर्केटिपिकल माइंड के या तो साइड में या ऊपर कहीं ना कहीं एक और दिमाग भी है जो कि तुम्हारा प्लेनेटरी माइंड है, मतलब तुम्हारा दिमाग तुम्हारे ग्रह से भी जुड़ा हुआ है।
उधर से उससे तो जुड़ा हुआ है ही, और क्या कहते हैं लोगों से जुड़ा हुआ तो है ही, और आपस में भी पूरे ग्रहों से जुड़ा हुआ है, और तुम्हारे खुद के ग्रह से भी जुड़ा हुआ है। जब वो बोल रहा है ना रेशियल और प्लेनेटरी माइंड, तो यहाँ पे वो ये बोल रहा है कि तुम्हारे ग्रह पे जितनी भी प्रजातियाँ, मतलब प्रजातियाँ मतलब जितने भी तरीके के लोग हैं, कह रहे उनसे भी तुम्हारा दिमाग कनेक्टेड है। तुम चाहो तो हर व्यक्ति के दिमाग के अंदर के घुस के उसकी इंफॉर्मेशन निकाल के ला सकते हो। डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो यही कहने की कोशिश कर रहा है। कह रहे कि और यही है जो आप लोगों को जो conceptualisation of each entity to some degree, कह रहे यही है जिसको समझते समझते, जिसका इस्तेमाल करके तुम एक दूसरे को समझ रहे होते हो कुछ हद तक, सम डिग्री वो बोल रहा है, कुछ हद तक तुम एक दूसरे को समझ पाते हो, क्योंकि ये तुम्हारे पूरे ग्रह का दिमाग है। तुम सबका दिमाग मिला के तुम्हारे ग्रह का दिमाग भी बन रहा है। तो दो तरीके के दिमाग हो गए हमारे, हमारे रूट ऑफ द माइंड में।
बाप रे, बहुत कंफ्यूजिंग है ये चैप्टर।
नहीं कंफ्यूज नहीं किया है मैम, हमारे दिमाग में दो तरीके के, हमारे खुद के माइंड के अंदर दो तरीके के दिमाग हैं। एक तो हो गया आर्केटिपिकल, जिसमें पूरी इस गैलेक्सी की इंफॉर्मेशन है, इस पूरी आकाशगंगा की इंफॉर्मेशन है, और दूसरा हो गया ये वाला प्लेनेटरी माइंड, यानी इस ग्रह का दिमाग। इस ग्रह पे कौन सी चीज कहाँ कहाँ कैसे कैसे घट रही है या जो हो रहा है ना, वो सारा इंफॉर्मेशन उसके अंदर है। इसीलिए अगर आप लोग रिमोट व्यूइंग करते हो ना, तो जैसे ही आपको कोई इंफॉर्मेशन होती है ना, खटाक से एकदम से मिल जाती है आपको वो, इसीलिए क्योंकि सारे दिमाग आपस में कनेक्टेड है। किसी के दिमाग में कोई भी चीज आई ना, वो आप उसके दिमाग की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, या कोई घटना की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, या किसी भी चीज की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, किसी भी व्यक्ति की इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो। वो इसी की वजह से है।
हम्म। डॉन पूछ
और पूरे ब्रह्मांड, इस, इस गैलेक्सी के, या इस गैलेक्सी के अंदर की भी इंफॉर्मेशन निकाली जा सकती है अगर आप चाहो तो। आप इस गैलेक्सी में कहाँ कहाँ पैदा हुए हो वो सब भी इंफॉर्मेशन आप निकाल सकते हो।
डॉन
सॉरी।
हम्म, डॉन डॉन पूछता है, at what point in the evolutionary process does the archetypical mind first have effect upon the entity? वो कहता है कि हाँ, हमारे सोल के जो आगे बढ़ने की या एवोल्यूशन का जो तौर तरीका है, उसके अंदर आर्किटिपिकल माइंड का असर सबसे पहले उस इंसान पर या उस अस्तित्व पर कब होता है?
तो ra कहता है at the point at which an entity either by accident और design reflects an archetype, the archetypical mind resonates. Thusly, random activation of the archetypical resonance begins almost immediately in third density experience. The disciplined use, use of this tool of evolution come, comes far later in this process. एक minute, the disciplined use of this tool of evolution comes far later in this process.
तो वो कह रहा है कि ये जो तुम कह रहे हो ना कि ये इस पूरे ब्रह्मांड का इवोल्यूशन कैसे हुआ, मतलब हमारी इस आकाशगंगा के अंदर कौन-कौन सी चीजें कैसे-कैसे शुरुआत कैसे हुई और ये बनी कैसे, वो सारी इंफॉर्मेशन आर्केटिपिकल माइंड में किस तरीके से हुई, हम कैसे मतलब एक कब वो वक्त होता है जब किसी व्यक्ति को पता चल जाता है कि ये इस, इस तरीके से हुआ। तो कहता है कि ये तब हो सकता है जब या तो किसी एक्सीडेंट के थ्रू या किसी डिजाइन के थ्रू। जब यहाँ पे डिजाइन की बात कर रहा है ना, तो यहाँ पे वो डिजाइन में मेडिटेशन वगैरह सारी चीजों की बात कर रहा है। वो एक्सीडेंट होता है कि कभी-कभी किसी को अचानक से आप देखोगे इस धरती पे भी कई लोग पैदा हुए हैं मैम, जिन लोगों को अपनी पिछली जिंदगियाँ सारी याद आ गई, आ गई। होते हैं ना कुछ बच्चे, अरे मैं तो वहाँ पैदा हुआ था, उस मैं तो वहाँ हुआ था, ऐसे कुछ केसेस आपको कई देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे वो कह रहा है इधर एक्सीडेंट और by design reflects an archetype the archetypical mind resonates. कह रहा है कि तब ऐसा हो सकता है कि इस दिमाग के अंदर की, मतलब आर्केटिपिकल माइंड के अंदर की कोई एक आर्केटाइप यानी एक इंफॉर्मेशन वो अचानक से एकदम से एक्टिवेट हो जाए और तब तुम्हारा ये जो दिमाग है ना आर्केटिपिकल माइंड, ये अचानक से ये कंपनता में आ जाता है, अपनी रेजोनेट करना शुरू कर देता है, क्योंकि ये इंफॉर्मेशन वहाँ से निकल के आ रही है। कह रहे इसीलिए वो आगे कहता है कि अचानक से रैंडम एक्टिवेशन हो जाती है किसी किसी केस में लोगों के साथ ऑलमोस्ट इमीडिएटली, और ये तब हो सकती है ऑलमोस्ट इमीडिएटली, वो बोल रहा है पैदा होने के टाइम पे हो जाती है। इसीलिए आप इस तरीके की जितनी भी चीजें देखोगे ना, आप देखोगे जब बच्चा पैदा हो रहा है ना, उसके बाद जैसे जैसे वो तीसरी घनत्वता में आगे आगे चल रहा है, उसको पुरानी जिंदगी याद आ रही है अपनी। वो यही बताने की कोशिश कर रहा है कि तब ये ऑटोमेटिकली हो सकता है कि किसी किसी केस में बाई एक्सीडेंट हो जाएगी ऐसा। लेकिन जब वो डिजाइन की बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि द हाँ।
ये पुरानी जिंदगी याद नहीं आ रही है। कई बार कुछ बच्चों का जन्म से स्वभाव कुछ ऐसा होता है, आदतें होती हैं, कुछ आदतें ऐसी होती हैं, वो आदतें जो हैं
नहीं मैम, नहीं। नहीं नहीं, यहाँ पे वो पुरानी जिंदगी हाँ।
मेरे सी आर्किटिपिकल माइंड की बात कर रहा है, एक्टिवेशन ऑफ आर्किटिपिकल रेजोनेंस, मतलब कि आपका जो मूल स्वभाव है वो एक्टिवेट हो जाता है जैसे भी जैसे ही आप पैदा होते हो, तीसरी घनत्वता का एक्सपीरियंस शुरू होता है, वो ये कह रहा है।
बोलो बोलो। हम्म।
तो जब आप पैदा होते हो,
अरे तो मूल मूल हम्म।
मूल स्वभाव, जैसे कई बार अ, लोग कहते हैं ना, अरे इसकी ये आदत ना हमारे दादाजी ऐसे किया करते थे, अरे इसकी ये आदत ना हमारी तो मासी ऐसे किया करती थी।
चलो बोलो बोलो पहले आप।
वो उनका है या नहीं है, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी होती है। कई बार कहते हैं ना, ये पता नहीं कहाँ से इसको ये आदत है, ये तो हमारे खानदान में किसी को नहीं है। तो वो आर्किटिपिकल जो एक स्वभाव है, जैसे ऊपर वाले नाइन्टी पॉइंट टेन सवाल हम लोग पूछ रहे, डिस्कस कर रहे थे ना कि समझ में नहीं आ रहा दूसरी घनत्वता से तीसरी घनत्वता, तो बाद में मुझे ध्यान में आया कि मूल स्वभाव जो होता है, तो यहाँ पे वो बोलता है activation of the archetypical resonance, मतलब वो जो आपका मूल रूप से स्वभाव है आपके दिमाग का या आपके शरीर का, उसका एक्टिवेशन, रेजोनेंस मतलब उसकी जो कंपनता है या उसका जो इफेक्ट है वो पैदा होते ही इमीडिएटली शुरू हो जाता है। तो मेरा ये अ, ख्याल है शायद वो ये कह रहा है कि आपकी आदतें जो हैं, आपके स्वभाव जो हैं, जो आपको पैदाइश से हैं, वो उसकी बात कर रहा है, ऐसा मुझे लगता है। और disciplined use of this tool of evolution.
ma'am देखो आपकी एनालॉजी भी सही है, लेकिन आर्केटिपिकल माइंड में जब वो बोल रहा है ना, आर्केटिपिकल माइंड में आपके पुराने और जो इस ग्रह, इस पूरी गैलेक्सी के अंदर जो अनुभव है ना, वो रखे होते हैं। तो स्वभाव का अनुभव से लेना क्या है, स्वभाव में कंपनता नहीं आ सकती, अनुभव में कंपनता आती है।
एक नहीं, एक मिनट, आपने 90.10 में ये बोला कि आर्किटिपिकल माइंड मतलब आपका मूल रूप से स्वभाव होता है जो आपका सेकंड डेंसिटी में था और थर्ड डेंसिटी में आप आए, वहाँ आपने ये बोला। अब आप बोल रहे हो कि
आर्केटिपिकल माइंड अभी उसने अभी अभी तो समझाया मैम ऊपर उसने, आर्केटिपिकल माइंड क्या होता है, इससे पिछले वाले में यही तो बता रहा है वो।
ठीक है, ओके, तो
देखो ना उसमें क्या बोला उसने, उसने बोला आर्केटिपिकल माइंड वो है जिसके अंदर अनुभव होते हैं सारे।
हाँ, पर पा you are contradicting yourself. अभी आपने बोला कि 90.10 सवाल जब हम कर रहे थे तो आपने बोला वो आपका मूल रूप से स्वभाव,
90.10 में शारीरिक रूप की बात हो रही है, वहां पे शारीरिक रूप की बात हो रही है।
आर्किटिपिकल माइंड। एक minute, I will go back to that.
Archetypical mind ma'am, एक मिनट मैं आपको एक मिनट, आप ये सेशन दोबारा सुनना एक बार, मेरी बात मानो, ये सेशन दोबारा सुनना।
ये देखो, हम्म,
वहां पे वो शारीरिक रूप की बात कर रहा है, अनुभव, अनुभव की बात नहीं कर रहा है।
शारीरिक रूप की बात नहीं कर रहा है।
शारीरिक रूप का माहौल, माहौल की बात हो रही है वहां पे, माहौल की बात हो रही है। यहाँ पे आर्केटिपिकल माइंड की बात हो रही है जिसके अंदर सारे अनुभव होते हैं।
तो जब हम वो सवाल कर रहे थे तब आपने बोला था कि वो स्वभाव की बात कर रहा है, वो फिजिकल इसकी बात नहीं कर रहा है। मैं इसीलिए कंफ्यूज हो रही हूँ क्योंकि आपने ये बोला था कि वहां पे वो स-, अ, स्वभाव की बात कर रहा है, शारीरिक रूप की बात नहीं कर रहा है।
आप एक बार ये सेशन, आप ये सेशन दोबारा देखेंगे।
ठीक है, मैं दोबारा सुनती हूँ, हो सकता है I am wrong, maybe I am wrong.
हम्म।
हाँ ठीक है, मैं दोबारा देख
नहीं नहीं, हो सकता है कि मैं भी गलत हूँ, लेकिन जो मुझे समझ में आ रहा है ना यहाँ पे, यहाँ पे वो यही कह रहा है कि ये किसी किसी एंटिटी में, ये जो इवोल्यूशनरी प्रोसेस है कि ये आर्केटिपिकल माइंड के जो अनुभव है वो किसी व्यक्ति को कैसे मिल सकते हैं, किस वक्त मिल सकते हैं, तो वो इसने यहाँ पे ये जवाब दिया कि ये एक्सीडेंट से भी हो सकता है किसी के, या डिजाइन से भी हो सकता है, दोनों तरीके से हो सकता है। कह रहे कि इसीलिए कभी-कभी ऐसा होता है कि जब कोई व्यक्ति पैदा हो जाता है तीसरी घनत्वता में, almost immediately in third density experience, कह रहे उस केस में ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाती है और उसको हो सकता है अपनी पुरानी जिंदगियां, उनके अनुभव याद आ जाएं। और फिर वो जब वो ये वाला पार्ट बोल रहा है ना, the disciplined use of this tool of evolution comes far later in this process. कह रहे जो डिसिप्लिन्स की जरूरत होती है ना, इसको और इवॉल्व, मतलब इसको और ज्यादा बेहतर तरीके से अपने आर्किटिपिकल माइंड को जानने के लिए, कह रहे वो तो बाद में आते हैं प्रोसेस में, यानी मेडिटेशन और इन सारी टेक्निक्स, रिमोट व्यूइंग, इन सारी टेक्निक। मैम ra की understanding को हम लोगों को ना ra के लेवल पे सोचना पड़ेगा कि ra कैसे सोचता है। वो ये बताने की कोशिश कर रहा है, ये तो डिसिप्लिन तो बाद में सीखते हो तुम, अगर तुम्हें मान लो अपनी आर्किटिपिकल माइंड को ब्रेक करना है, उसके अंदर से इंफॉर्मेशन निकालनी है, लेकिन किसी किसी केस में एक्सीडेंटली ऐसा हो जाता है कि बच उसको याद आ जाए पुराने अनुभव, आर्किटिपिकल माइंड से निकल के आ जाए उसके बचपन से ही। लैंग्वेज उसकी, लैंग्वेज पे मत जाओ उसकी, उसकी उसको समझो कि वो कहना क्या चाह रहा है इसके अंदर।
ओके, सो, uh, आगे चलो।
हाँ, हाँ।
What was the ultimate objective of this logos in designing the archetypal typical mind as it did? Logos ने जब ये आर्किटिपिकल माइंड जिस तरह से बनाया, उसका क्या इरादा क्या था?
तो ra कहता है each logos desires to create a more eloquent expression. Ma'am eloquent का मतलब मेरे को बताना आप। कह रहा है इलोक्वेंट एक्सप्रेशन।
एलोक्वेंट मतलब जो एलोक्वेंट मतलब जो बहुत ही आ, सुंदर तरीके से बात समझाना या करना जानता हो।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे वो कह रहा है each logo desires to create a more eloquent expression of experience of the creator by the creator. The archetypical mind is intended to heighten this ability to express the creator in patterns more like the fanned peacock's tail. Each facet of the creator vivid, upright and shining with articulated beauty. तो वो कह रहा है कि ये जो लोगोज है ना, उसकी इच्छा, हर लोगोज की इच्छा यही होती है कि वो बहुत ही सुंदर तरीके से उस अनंत रचयिता को अनुभव दे अ, अ, दूसरे रचयिताओं के द्वारा। मतलब यानी यहाँ पे आप भी रचयिता हो, मैं भी रचयिता हूँ, ये जो क्या कहते हैं लोगोज है ये भी रचयिता है, जो हाँ जो मेन क्रिएटर है वो भी रचयिता है। तो कह रहा है इन बाकी के रचयिता इस रचयिता को अनुभव दे सुंदर, बहुत ही सुंदर तरीके से। कह रहे ये जो आर्किटिपिकल माइंड है इस तरीके से डिजाइन किया गया है, या कह लो ये इस तरीके से बनाया गया है कि वो उस रचयिता को पैटर्न, पैटर्न्स के अंदर, पैटर्न मतलब इमेजरी के द्वारा इमेजरी यानी जो इमेजेस होती हैं, सिंबल्स होते हैं, अनुभव होते हैं, इनको सिंबॉलिकली वो एक अ, मतलब रचयिता को एक पैटर्न के द्वारा उसको दिया जाए। जैसे कि अनु, वो एग्जांपल देता है यहाँ पे कि एक मोर की तरह जैसे उसने पंख फैलाए हुए हैं उसने। फिर अगर तुम नोटिस करोगे उसके पंख फैलाने में तो कुछ चीजें तो विविड है, मतलब कुछ चीजें उसके अंदर दिख नहीं रही हैं, कुछ चीजें बिल्कुल साफ नजर आ रही हैं, फिर कुछ चीजें बड़ी शाइन कर रही हैं और ब्यूटी दिखा रही है। जो कुछ चीजें छुपी हुई हैं, कुछ चीजें नजर आ रही हैं, कुछ चीजें बिल्कुल ही शाइन कर रही हैं उसके अंदर। इस तरीके से पैटर्न बनते हैं, वो जाते हैं रचयिता के पास। और ये जो तुम्हारा आर्किटिपिकल माइंड है, इसको और मतलब व्यापक रूप से करता है इस काम को।
हम्म, मेरे ख्याल से यहाँ पे जब वो पैटर्न की बात कर रहा है ना, वो इमेजेस की बात नहीं कर रहा है, वो कह रहा है कि एक सेट तरीका होता है। पैटर्न को वो बोलते हैं ना, एक सेट तरीका है जो बार-बार एक तरह से होता है। जो पीकॉक की पूंछ जब वो जब फैलती है तो वो पूरा इतना फैलने के बाद भी उसका एक एक पंख देखने में बिल्कुल एक जैसा होता है, एकदम ऊपर और सुंदर और चमकता हुआ, लेकिन एक एक पंख बिल्कुल एक जैसा होता है। तो सेट पैटर्न मुझे ऐसा लगता है। एनीवे, सो डॉन कहता है is
हाँ, ये भी analogy,
is Ra familiar with the Is Ra familiar with the archetypical mind of some other logos that is not the same as the one we experience?
ये भी सही है।
Uh, तो वो कहता है कि क्या आपको किसी और आर्किटिपिकल माइंड के बारे में पता है, किसी और लोगोस पे जो हमा, हमारे से, हमारे अनुभव से अलग हो?
तो रा कहता है there are entities of Ra which have served as far wanderers to those of another logos. Okay, the experience has been one which staggers, okay, staggers the intellectual and in, intuitive capa- capacities. For each logo, uh, logo sets up an experiment enough at variance from all uh, all other that uh, that the subtleties of the archetypical mind of another logos are most murky to the resonating mind body spirit complexes of this logo. Ma'am ये वाला आंसर आप बता सकते हो?
Uh, रा कहता है there are, okay let me just read it. Uh, कहता है कि हम, हमारे ग्रुप के, रा के ग्रुप के लोग वॉन्डरर्स बन के बहुत सारे और लोगोस के ऊपर जा चुके हैं, मतलब, अ, प्लैनेट्स पे जा चुके हैं दूसरे लोगोस के, और हमारा जो अनुभव रहा है वो हमारी बुद्धिमानता और हमारी इंटुइशन जो है उसमें डोल गई है, क्योंकि हर लोगो अपना एक अनुभव सेटअप करता है बाकी सारे लोगों से अलग, और उनके हल्के हल्के बड़े म-, अ, यू नो कई बार होता है कि आप बोलते हो हाँ ये यही है, लेकिन मैं उस पर उंगली नहीं रख पाया पा रहा कि उसमें वो हल्का सा फर्क है। तो सटल्टीज मतलब वो चीज जो आपको महसूस हो रही है लेकिन सामने नहीं है, नजर नहीं आ रही या उस पर आप उंगली नहीं रख पाते। तो कहते हैं कि इतने हल्के हल्के फर्क होते हैं उनके आर्किटाइप्स में और उनकी तौर तरीकों में, अम, दूसरे लोगों के जो लोग होते हैं, तो are murky to the resonating mind body spirit complexes of this logos के ये वाले लोगोस के जो ग्रहों के लोग हैं, आ, जो अलग अलग ग्रहों पे इस लोगोस के सौर मंडल, solar systems, milky ways, galaxies के जितने प्लैनेट्स के जो लोग हैं, उनके साथ अगर उनको मिला दिया जाए तो कीचड़ मच जाएगा, आ, गंदगी फैल जाएगी। तो वो यहाँ के जो लोग हैं ना, यहाँ के जो अनुभव हैं, वो उसके हिसाब से अभी तक पूरी तरह से साफ नहीं हुए हैं। Mind uh, subtleties of the archetypical mind of another logos are most murky to the resonating mind body. अच्छा अच्छा, उनके साफ नहीं हुए हैं, यहाँ के लोगों के तो फिर भी क्लियर हैं थोड़े से, उनके जो हैं वो पूरी तरह से साफ नहीं है। आर्किटिपिकल माइंड के तौर तरीके, मतलब वो अभी तक पूरी तरह से इवॉल्व नहीं कर पाए हैं कि हाँ इस तरह के लोग होते हैं, वो अभी भी इवॉल्व कर रहे हैं। समझ में आया पा?
मैम अब इस जवाब को ना आप वो करो, क्या बोलते हैं उसको, समराइज करके इस जवाब को दो जरा। टूट टूट के आया था ना।
अच्छा, तो उसने बोला कि रा के बहुत सारे, हम जैसे रा के जो कम्युनिटी है सबका नाम तो रा ही है, तो रा बहुत सारे वॉन्डरर बन के दूसरे लोगों के आ, वहां पर गए हैं, और हमारा जो अनुभव रहा है, हमारी बुद्धिमानता और हमारी इंटुइशन वगैरह जो है, वहां पे हम डोल गए हैं, इतना यूं कह लो कि धक्का लगा या हैरान हुए, क्योंकि हर लोगोज ने अपने अलग अलग जगह पे अपने अपने अनुभव के हिसाब से अपने लोग बनाए हैं या ग्रह बनाए हैं, और उनमें इतने हल्के हल्के थोड़े थोड़े उनके आर्किटिपिकल माइंड में यहाँ के और वहाँ के बहुत हल्के हल्के फर्क हैं, थोड़े थोड़े। और वहाँ के जो लोग हैं वो लोग अभी तक आर्किटिपिकल माइंड को पूरी तरह से रिफाइन नहीं कर पाए हैं, उसे सुंदर तरीके से या क्लियर कट तरीके से वो आ, पहचान नहीं पाए कि ये ऐसे होता है। अब समझ में आया पा?
हाँ मैम।
तो फिर डॉन कहता है, there seems to have been created by this logos, to me anyway, a large percentage of entities whose distortion was towards warfare. In that we had the Maldek and the Mars experience, and now Earth. It seems that Venus was the exception to what we would call almost the rule of warfare. Is this correct? And was this envisioned and planned into the construction of the archetypical mind? Possibly not with respect particularly to warfare as we have experienced it, but to the extreme action, to polarization in consciousness. वो कहता है कि हमारे लोगों ने, मुझे ऐसा लगता है कि ज्यादातर लोगों को लड़ाई झगड़े और युद्ध के बार, बारे में मतलब अ, सिखाया हुआ है या उन्हें इस तरीके से बनाया हुआ है। शायद इसी वजह से मैल्डेक और मार्स पे इस तरह के अनुभव हुए कि उन लोगों ने, मैल्डेक वालों ने तो अपनी अ, पूरी ग्रह को फाड़ दिया और मार्स वाले लोगों ने मार्स को, मंगल को बर्बाद करके यहाँ आके छुप गए। अब ये धरती पर भी हो रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि शुक्र जो था वो शायद सबसे अलग है क्योंकि वहां पर लड़ाई झगड़े या युद्ध नहीं हुआ। क्या मैं सही हूं? और क्या ये जब लोगों ने आर्किटिपिकल माइंड बनाया तो उसके अंदर ये इस तरह से उसने जानबूझ के डाला आ, लड़ाई झगड़े के बारे में, खास करके लड़ाई झगड़े के बारे में, आम, क्योंकि खास करके कि पोलराइजेशन जो है उनकी चेतना का, अच्छी तरफ और बुरी तरफ, उसको क्लियर करने के हिसाब से, ताकि लोगों को समझ में आ जाए कि मैं कौन सी तरफ हूँ, अच्छे वाले लोगों की तरफ हूँ, बुरे वाले लोगों की तरफ हूँ, वो चीज का अनुभव करने के लिए लोगों ने लड़ाई झगड़े और युद्ध की चीजें इस लोगों के ग्रहों के लोगों को सिखाई। रा हाँ जी पा।
<clears throat> तो वो ये पूछना चाह रहा है इसके अंदर कि क्या ये लोगोज ने डिजाइन किया है क्या इस तरीके से, क्योंकि मेल्डेक पे भी युद्ध हुआ, उन्होंने प्लेनेट फाड़ दिया, फिर मार्स पे भी यही ड्रामा हुआ, फिर वहां से भाग के जब ये लोग यहाँ पे अपना प्लेनेट उन्होंने इनहेबिटेबल बना दिया, फिर यहाँ पर आ गए इस धरती के ऊपर। अब इस धरती के ऊपर भी यही ड्रामा चल रहा है, युद्ध और ये सारी चीजें। तो कह रहे क्या ये सारा कुछ डिजाइन लोगोज ने किया था कि ताकि लोग, मतलब इस धरती के लोग अब, अब मतलब मार्स के भी मिक्स हो गए, मेल्डेक वाले भी थोड़े से उठ के यहाँ पर आ गए और इधर उधर के दूसरे प्लेनेट से भी उठ के आ गए, तो लोग ये डिसाइड कर सके उन्हें कौन से रास्ते पे जाना है। मतलब इससे क्या होगा क्या कि जब युद्ध की स्थिति होती है ना, तो दो तरीके की हो जाती है चीजें। कुछ लोग होते हैं युद्ध की साइड में हो जाते हैं कि हाँ जी युद्ध करो युद्ध करो, दूसरे होते हैं कहते हैं भाई युद्ध मत करो मत करो।
तो इसमें दो, एक तरीके से दो फाड़ हो जाएं कि भाई किसी ने वो रास्ता चुन लिया, किसी ने वो रास्ता चुन लिया, एक तरीके से पोलराइजेशन, मतलब किसी को क्या अच्छा लग रहा है, किसी को हो सकता है युद्ध अच्छा लग रहा हो, किसी को हो सकता है युद्ध ना अच्छा लग रहा हो। क्या इस वजह से लोगोज ने डिजाइन किया था क्या ये? तो रा इसका जवाब देता है, कहता है it is correct that the, हाँ मतलब उसने इसमें ये भी पूछा था कि हमें ये लगता है कि वीनस के जो, जो तुम प्लेनेट मतलब शुक्र ग्रह पे, क्योंकि आपके यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट डेवलप ही नहीं हो पाया युद्ध का, तो इसीलिए आप लोगों का शायद क्या कहते हैं वहाँ पे आपके यहाँ पे लोगों ने ये युद्ध वाला शायद प्लानिंग वहाँ पर नहीं की है, आपके वाले प्लेनेट पे नहीं की थी। तो रा कहता है it is नहीं की थी, लेकिन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो उसने पूछी है ना मैम, वो ये है कि क्या ये लोगोस ने डिजाइन किया था? मतलब लोगोस चाहता था कि युद्ध और इस तरीके की स्थितियां उत्पन्न हो। तो रा वो कहता है it is correct that the Logos designed its experiment to attempt to achieve the greatest possible opportunities for polarization in third density. It is incorrect that warfare of the type specific to your experience was planned by the Logos. This form of expression of hostility is an interesting result which is apparently, uh, concomitant. Ma'am जरा चेक करना क्या है concomitant मतलब।
जी जी जी।
वो कह रहे हैं concomitant with the tool making ability. Uh, अच्छा, interesting result which is apparently concomitant with the tool making ability. The choice of the Logos to use the life form with the grasping thumb is the decision to which is the decision to which this type of warfare may be traced. अच्छा, ओके ओके ओके, समझ में आ गया। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि हाँ ये तुम करेक्ट कह रहे हो।
कॉन्कोमिटेंट मतलब नेचुरली उसके साथ, कॉन्कोमिटेंट मतलब नेचुरली उसके साथ एक आ, साथी है, मतलब उसके साथ ही होता है।
हाँ हाँ, तो यहाँ पे रा ये बोलता है कि हाँ ये तुम सही कह रहे हो कि लोगोज ने ये डिजाइन, मतलब उसने जब एक्सपेरिमेंटल ये पूरा का पूरा ये ग्रह बनाए, हमारी पूरी आकाश गंगा जब उसने रची ना, तो उसने जब ये एक्सपेरिमेंट किया था तो उसने डिजाइन इसलिए किया, इस तरीके से किया था कि जितनी सी ज्यादा से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज को, ज्यादा से ज्यादा मौके, मौके उत्पन्न हो कि पोलराइजेशन हो सके तीसरी घनत्वता में, यानी लोग चुन सके कि उन्हें कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है। ये उसने डिजाइन तो किया था कि हाँ भाई, अ, इस तरीके के, अ, वो हों, क्या कहते हैं, पोलराइजेशन हो, ये तो उसने डिजाइन किया था कि अपनी अपनी इच्छा के अनुसार लोग चूज कर सके कि उन्हें कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है तीसरी घनत्वता में, या क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि फ्री विल उसने लगा दी थी। तो वो कह रहे हैं कि हालांकि ये गलत है कहना कि उसने ये जो युद्ध की स्थितियां या युद्ध के कॉन्सेप्ट बनाए हैं, कह रहे हैं ऐसे उसने कुछ नहीं बनाए थे कि भाई युद्ध हो। कह रहे ये तो इस तरीके का ये जो एक दूसरे के ऊपर युद्ध करना, एक दूसरे के ऊपर जीत हासिल करना और एक दूसरे को गुलाम बना लेना, कह रहे ये तो सारी चीजें तब हुई जब तुम लोगों ने मतलब एक नेचुरल तरीके से, यानी नेचुरल तरीके से तुमने पत्थर अ, मतलब टूल्स बनाने शुरू कर दिए, जब ये एबिलिटी आ गई तुम्हारे अंदर। टूल्स मतलब पहले के इंसान ने जब इंसान मतलब बंदर से इंसान बना तो वो अ, पत्थरों से, भालों से, इनसे क्या पहले इनसे मारना शुरू किया। कह रहा फिर धीरे-धीरे और इनके जो धीरे-धीरे युद्ध की जो ये वो होती हैं अ, टूल्स होते हैं, कह रहे वो बनाने लगे। फिर फिर धीरे-धीरे तुम और आगे आते गए, तो तुमने मैक्सिमम चीज़ें युद्ध से ही रिलेटेड बनानी शुरू कर दी। कह रहा और इसका प्रॉ प्रॉपर जो रीज़न है ना, जो मतलब लोगों ने जब बनाया था, तो उसने अंगूठे दिए थे। कह रहा उसका सबसे बड़ा जो रीज़न है, ये जो युद्ध की जो स्थिति पैदा होती है और ये सारी चीज़ें होती हैं, उसका ये सबसे बड़ा रीज़न है जो तुम्हारे पास अंगूठे दिए हुए हैं। इन अंगूठों का इस्तेमाल तुम लोगों ने युद्ध के लिए बनाए हुए जो युद्ध के इस्तेमाल में जो वो बनाते हैं ना, जो अ, ये अ, यंत्र होते हैं जो, कह रहा उसके लिए तुमने इस्तेमाल किया है।
औजार, औजार।
औज़ार, करेक्ट। जो औज़ार होते हैं ना, कह रहा है उसके लिए तुमने इसका इस्तेमाल करना शुरू किया, उसकी वजह से। और तुमने ही नहीं, ये मेल्डेक पे भी हुआ, ये मार्स पे भी हुआ, दोनों जगह हुआ। ये कह रहा है वो। कि अंगूठे होने की वजह से इन लोगों ने युद्ध हाँ, बोलो मैम।
बेसिकली मोटा मोटी जो अंगूठा देने का वो नतीजा तो होना ही था कि तुम लोगों ने कुछ बनाना था और तुम लोगों ने औजार बनाने शुरू किए, और अब औजार बनाने शुरू किए तो युद्ध तो होना ही था, तो ये कोई लोगोज ने नहीं बनाया, ये कहा उसने।
हाँ। हुँ।
तो डॉन कहता है कि then did our logos hope to see generated a positive and negative harvest from each density up to the sixth, starting with the third, as being the most efficient form of generating experience known to it at the time of its construction of the system of evolution.
हाँ।
तो कहता है तो लोगोस बेसिकली पॉजिटिव और नेगेटिव हार्वेस्ट, कटाई जो अच्छे और बुरे लोगों की हज-, वो चाहता था तीसरी से लेके छठी घनत्वता तक, और उसे ये सबसे बेहतर तरीका लगा आ, ऐसा अनुभव पैदा करने का जब से ये एवोल्यूशन का सिस्टम शुरू हुआ है तब से। तो ra कहता है हाँ spa, did I say that right?
हाँ मैम, बिल्कुल। एक बार इसको, इसी सवाल को आप एक बार ज़रा समराइज़ करोगे?
हाँ, मैंने समर, उसने कहा कि लोगोस बेसिकली लोगोस ये चाहता था कि वो पॉजिटिव और नेगेटिव कटाई जो है वो तीसरी से छठी घनत्वता तक हो, और इसीलिए उसको ये सबसे बेहतर तरीका लगा अपने इंटरेस्टिंग अनुभव पैदा करने का और एवोल्यूशन मतलब आध्यात्मिक ग्रोथ का सिस्टम बनाने का।
तो ra कहता है हाँ।
हाँ, सही है। हम्म, सही है।
ध्यान कहाँ है आपका? तो डॉन कहता है then built into the basis, then built into the basis for the archetypes is possibly the mechanism for creating the polarization in consciousness for service to others and service to self.
नहीं, यही है, यही है।
In fact, uh, is this true? So कहता है इसका मतलब आर्किटाइप्स के अंदर ही ये उसने मैकेनिज्म या ये पैटर्न ये उसने खुद ही डाला हुआ है जिससे इंसान या तो अच्छे तरफ पोलराइज हो जाता है, अ, ध्रुवीकरण उसका झुकाव अच्छे तरफ हो जाता है या बुरी तरफ हो जाता है। अ, क्या ये सही है? मुझे तो ऐसा ही लग रहा है।
तो ra कहता है yes, you will notice the many inborn biases which hint to the possibility of one paths being more efficient than the other. This was the design of the logos. कह रहे हैं हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। कह रहे हैं कि तुम नोटिस भी करोगे कि बचपन से ही अगर तुम नोटिस करोगे ना किसी किसी बच्चे का एक झुकाव एक ही डायरेक्शन में हो जाता है, मतलब एक ही तरीके के रास्ते पे वो चलना पसंद करता है। अनलेस अनटिल हम उसे उसके रास्ते से, जैसे हमारी आदत होती है मैम कि हमारा बच्चा जो करना चाहता है आर्ट, और हम उसे कहते हैं आर्ट करके क्या करेगा, साइंस सीख, कॉमर्स सीख, पैसे कमाना सीख, ये सारी चीजें सीख, हम उसे उसके रास्ते से हटा देते हैं। वो कह रहे हैं उसके बचपन से ही अपना एक रास्ता, वो उसका एक झुकाव होता ही होता है कि उसे उस डायरेक्शन में जाना होता है। कह रहे हैं और ये इस और ये ही वो तरीका है जो लोगोज ने डिजाइन किया हुआ है कि हाँ, जब कोई ये व्यक्ति पैदा हो उसका जिस तरीके का झुकाव हो वो उस डायरेक्शन में निकले। वो तो हम ही कर देते हैं कूड़ा सारा।
ओके ठीक है। तो, अ, एक मिनट, मैंने ना वो शेयर स्क्रीन बंद कर दिया तो आपकी आवाज नहीं आई होगी। हाँ, पर एक्चुअली सेशन खत्म हो गया तो ठीक है, I will stop the session here and, uh,
ma'am अभी हाँ ठीक है।
20 क्वेश्चंस हो गए। uh, आप लोगों ने लास्ट वाला क्वेश्चन आपको समझ में आया ना?
हम्म।
आपको एको हो रही है, पा की आवाज एको हो रही है, कोई कहता हो रही है, कोई कहता नहीं हो रही है। ठीक है, मैं, अ, हमने जो रिकॉर्ड किया है ना उस रिकॉर्डिंग को मैं अपलोड कर दूंगी, उसके अंदर एको नहीं होगी, अ, इसीलिए मैंने शुरू में ही पूछा था। ठीक है, कोई बात नहीं। सो, अ, अप्रोक्सीमेटली 1:30 या 2 मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के लिए। Okay, I will share the recording and, uh, इसको मैं हाइड कर दूंगी तो आप लोग वहां पर ठीक से सुन सकोगे। Okay, good bye, have a great lunch.
Ma'am आपने रिकॉर्डिंग रोक दिया है?
नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, रोक रही हूँ, रोक रही हूँ जी।